दोस्तो जिस feature का इंतजार मुझे था, काफी टाइम से All In Trade में वो आखिरकार इंटेड्यूस हो गया है, क्या है feature, इसके सारी detail डिसकस करेंगे इस वीडियो के अंदर, लेकिन स्टार्ट करेंगे चैनल के इंट्रो के साथ, तो hello everybody, welcome back with a new video, मैं रविन सिंग एक बार, फिर से आ वो account login करते हैं All In Trade के, तो आपके जो accounts है, वो suspicious activity में चले जाते थे, All In Trade record करता था, suspicious activity कुछ time के बाद आपके account को suspend कर दिया जाता था, हाला कि सब के साथ नहीं होता था, कुछ लोगों के साथ ऐसा होता था, और ये problem बहुत बड़ी थी, major थी, बहुत सारे feedbacks आये, जिसके बा पीचे आपको button मिलेगा, add account के नाम से, जहां पे आप 5 account add कर सकते हैं, तो यार पहले क्या होता था, अगर आपको एक से जाधा account चलाने है, suppose कि आपका account है, आपके wife का account है, husband का है, brother का है, sister का है, आपको एक mobile में चलाना है, तो of course problem face होती थी, और अगर आपको एक mobile में नहीं अलग-अलग devices में भी चलाना है, तो carry करने में मुश्किल होती थी, ठीक है, यहां पे आपके पास एक device होने की जरुवत थी, यानि कि एक laptop, एक mobile और काफी चीजें जहां से आप इतने सारे accounts login करोगे, access करोगे, but this time, all in trade news problem को किया है solve, और अब आप एक ही mobile से 5 account login कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं मैंने आपको बताया, इस screen का आपने देखा ही होगा, बहुत ही simple सा process है, और अब इसके फायदे मैंने बता दिया है, आपको बहुत सारे फायदे हैं इस चीज़ के, एक mobile में आप अपने 2 account login कर सकते हो, अच्छी बात यह है कि वो suspicious activity record नहीं होगी, मतलब all in trade क इसे कोई दिक्कत नहीं है, उन्होंने खुद आपको यह features दिया है, इसलिए मैं कहता हूँ, वीडियो के नीचे feedback दिया करो अपने, यह सारे feedbacks कहीं ना कहीं, किसी ना किसी तरीके से उन लोगों तक पहुचते हैं, तो यार अपने जो feedbacks है, suggestions है, वो नीचे comment box में जरूर share क किया करो, यह एक और problems, users को usually face करने पड़ दी थी, जब आपकी suspicious activity आ जाती थी, यानि कि आपके पास mail आ जाता था, उसके बाद आपके account में जितना भी balance होता था, वो आप withdrawal नहीं कर सकते थे, कई बार users के साथ ऐसा भी हुआ है, आपने डाली है withdrawal के request, और आपका जो withdrawal है, वो hold पर चला गया है, आपके पास mail आता है, कि आपके account में suspicious activity notice की गई है, आप particularly verification को verify करो, complete करो, तब आपके account के access हम आपको वापिस देंगे, तो आपका जो withdrawal है, वो भी रुख जाता था, तो भाई, अब वो सारी problem हो गई है, खतम, और आप एक ही place से, एक ही device से, पाच ही, अलग अलग all limited account को use कर सकते है, दोस्तों अगर ये problem आपने face की है, अपने past में, present में, तो comment section में मुझे जरूर बताना, पता लगेगा कि कितने लोगों के feedbacks पहुचे हैं उन लोगों तब, और उसके बाद ये problem जो है resolve हुई है, okay, guys, like, comment and share करना बिलकुल मत भूलना, क्योंकि जो म आपकी समस्या है, आप problems होती है, common usually, उन problems को solve करने में मेरा focus जादा रहता है, तो मेरी वीडियो अगर जादा से जादा लोगों तक पहुचेगी, तो उनको आने वाले future में ये problems नहीं face करनी पड़ेगी, जो लोग अभी भी multiple accounts यूज़ करते हैं, same phone में, यानि कि एक ही all limited को लाइक कर देना भाई और कमेंट कर देना, और अगर आपको वीडियो नहीं पसंद आती है, तो openly dislike करके जाओ, और कोई ना कोई reaction वीडियो पे जरूर दे के जाना, friends और exciting contents के लिए, stay tuned with our channel and thank you so much for watching this video, till the end.